मैं भारत को भारती अताकी मानमिता के आधार पर फिर से ख़ड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ सबसे अच्छी दवा है मेथी का दाना, सब घर में हैं तो जिनको भी डाइविटीज हैं उनको बोलो के दो चमच मेथी का दाना रात को पानी में डालें सबेरे उठके पानी को गूट-गूट से पियें और मेथी का के खाएं बहुत सरल इलाज है, तीन महीने में आप देखोगे शुगर नॉर्मल रहे लेकिन शुगर नॉर्मल हो जाएं तो ये मतलब नहीं है कि मेथी का दाना छोड़ दे आगे कभी भी ना हो भविश्य में थोड़े दिन खाते लो ऐसे ही अगर आपको जॉइंट स्पेन बहुत होता है गुटने में दर्द है, एड़ी में दर्द है, कमर में तो भी मेथी दाना अदुद काम करता है, क्योंकि बात से होने वाली कोई भी बीमारी में मेथी दाना अदुद काम करता है और जॉइंट स्पेन सब बातज बीमारियां हैं, बात की होने वाली बीमारी सब घर में महती दाने हैं एक महती दाने को मैंने 48 बीमारियों में उपयोग करके देखा है बराबर काम करता है गंबीर से गंबीर बीमारी और आसान से आसान बीमारी में काम है महती दाने का एक बहुत गंबीर बीमारी अक्सर माताओं बहनों को होती है कोई मा अगर गर्भावस्था में है तो बच्चा उत्पन होने के बाद उसका गर्भ अपने इस्थान से खिसक जाता है जिसको uterus displacement कहते है गर्भाशों का अपने इस्थान से खिसक जाता है अब डॉक्टर के चक्कर में अगर आप फसे तो वो तो क्या बोलता है कि ये तो आप खिसक जिया अपने इस्थान से तो इसको काट के निकाल दो अगर काटके ही निकालना था तो भगवान ने दिया क्यों मुर्ख तो नहीं है भगवान कम से कम डॉक्टर की तुल नामा तो मुर्ख नहीं है हर डॉक्टर के पास एक ही जवाब है काटके निकाल दो काटके और जिस मा का गरभाषद कट गया उसकी जिन्दगी कट जाएगे फिर पूरी जिन्दगी उसको पीटदर्द होगा पाओं में दर्द होगा घुटने दुखते रहेंगे और इतना दर्द होगा किसी दवासे रुकेगा नहीं फिर जब उसकी मृत्यू होगी तो दर्द ठीक होगा। इतना खराब है ये। तो आप कभी भी कोई डॉक्टर के ये बहकावे में नहीं आना। वो ये कहता है ना गरभाशे काट के निकाल दो तो कहो जे राम जी कि तुम तुम तुमारे घर में बैटो हम कहीं और जाएंगे। और आप घर में इलाज कर लो। जो भी माता या बहन का गरभाशे थोड़ा भी अपने इस्थान से हट गया है। उसकी सबसे अच्छी दवा है यही मेती का दाना। इसके लड़ू बना। गुड़ और घीव के साथ। और वो मा को रोज लड़ू खिलाओ सबेरे शाम। आप देखना 20-25 दिन में अपने आप गरभाशे अपने इस्थान पे आ जाए। अध्बुत काम करता है। आपको नीद नहीं आती है। तो आपका यह जो अगूठा है ना अगूठा। इसके नाखुन के दोनों साइड में मेती दाने बांद के पट्टी लगा लो। बहुत गहरी नीद में सो जाओ गया। अगूठे के नाखुन जहां खतम होते हैं उसके नजदीक मेती दाना रखो और टेप लगा लो दोनों तरफ। और आप देखो कितनी गहरी नीद आती है। बहुत अद्बूत काम करता है। किसी बच्चे को कान में बहुत दर्द हो रहा है। दो-तीन मेती दाने डाल दो पांच मिनट ऐसे रखो तो दर्द बंद हो जाएगा। ऐसे दर्दों मेती दाना निकल दो है। मैंने बता आपको 48 बिमारियों में प्रयों किया मेती दाना। कभी भी यह ना नहीं बोलता, रिजल्ट हमेशा देता है। और हमारा घर कोई ऐसा है नहीं जहां मेती दाना मिले नहीं। अद्बुत है आप इसको जरूर घर में रखो बरपूर इस्तेमार करें। दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें। और हाँ, हमारा एंड्रोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें।